नमस्कार साथियों, आपका स्वागत है आपके YouTube channel trade with Ronik. चलिए दोस्तों, आज 17 जनवरी है और शुरुआत करते हैं। जैसे कि अपने क्वार्टर थ्री सीरीज की क्वार्टर थ्री रिजल्ट की सीरीज चल रही है, तो उसके अंदर kp energy लिमिटेड का जो क्वार्टर थ्री का रिजल्ट है वो अल्टीमेट आया। जैसे कि हम लोग समय समय पर सारे इन्वेस्टर और सारे यूट्यूबर और बाकी लोग renewable energy को लेकर हम लोग बहुत ज़्यादा वो होते हैं कि मार्केट ट्रेंड है renewable energy के अंदर डिमांड बढ़ेगी, तो वो देखने को मिला। इसके जो रिजल्ट आया क्वार्टर थ्री का बहुत अल्टीमेट आया, बहुत यानी कि उम्मीद से कई गुना अच्छा रिजल्ट आया। और कल इस शेयर के अंदर अपर सर्किट डेफिनेटली लगेगा आपको देखिए। और kp energy के बारे में बात करने से पहले अगर अभी तक आपने अपना चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को बजाना बिल्कुल ना भूलिए। तो हम लोग बात कर रहे थे गवर्नमेंट भी renewable energy को लेके और बाबा गवर्नमेंट की सपोर्ट मिल रही है renewable energy को लेके और बाकी बाकी सेक्टर भी renewable energy को लेके, green energy को लेके, इन सब चीज़ों को लेके बहुत एग्रेसिव थे, ठीक है। फ्यूचर प्रोडक्शन किया गया था, फ्यूचर energy, फ्यूचर जो energy रहेगी वो green energy रहने वाली है, तो उसमें renewable energy भी रहने वाली है, तो ये सब चीज़ें रहने वाली है। तो इसके अंदर क्या आ रहा है, kp energy लिमिटेड का जो क्वार्टर थ्री का रिजल्ट है, सबसे पहले हम बात करते हैं। देखिए ये renewable energy, ये wind energy बनाते हैं, green energy का ये लोग काम करते हैं। तो बेसिकली इनका काम क्या है, green energy का प्रमोशन, green energy को बनाने का। अब इसके अंदर और क्या रहा है, इसका क्वार्टर थ्री का रिजल्ट क्या रहा है बात करते हैं। तो चलिए चलते, ज़्यादा समय खराब नहीं करते, इसका क्वार्टर थ्री का रिजल्ट कैसा है उस पर बात करते हैं। तो देखिए इसका जो रिजल्ट आया था वो ढाई बजे आउटकम हो गया था, आउट आउट निकल गया था ढाई बजे। तो सत्रह जनवरी दो हज़ार बाईस यानी आज के दिन इसका ढाई बजे इसका क्वार्टर थ्री का रिजल्ट आया। तो रिजल्ट के अंदर इसके अंदर क्या देखने को मिला हमारे को, तो रिजल्ट के अंदर अभी inter second inter dividend dividend दिया कंपनी ने जीरो पॉइंट पच्चीस पैसे का, जीरो पॉइंट पच्चीस पैसे का कंपनी ने अभी डिविडेंड भी दिया है इस क्वार्टर रिजल्ट के अंदर, ठीक है। तो ये एक अच्छी न्यूज़ है इसके अंदर। अब चलते हैं इसके अर्निंग कैसी रही उसके बारे में बात करते हैं। तो इसकी जो सेकेंडली energy जो इसकी अर्निंग आई है, अर्निंग्स जो आई है इसकी लैक्स के अंदर आई है। अब चलते हैं लैक्स के अंदर इसकी अर्निंग आई है, तो अर्निंग की बात करते हैं। तो देखिए इसकी टोटल अर्निंग जो इस क्वार्टर थ्री के अंदर दिखा रहे हैं तो सात हज़ार एक सौ इकतीस लाख की आई है और लास्ट क्वार्टर थी पाँच हज़ार एक सौ छप्पन लाख की। तो देखिए क्वार्टर क्वार्टर वाइज दो हज़ार लाख की अर्निंग का बेनिफिट देखने को मिल रहा है आपको। अर्निंग्स के अंदर दो दो हज़ार अर्निंग्स का फ़ायदा देखने को मिल रहा है, यानी कि लास्ट इस लास्ट क्वार्टर थी पाँच हज़ार, तो इस क्वार्टर सात हज़ार, यानी कि आप मोटा मोटा देखिए दो हज़ार का दो हज़ार लैक्स का प्रॉफिट यही देखने को मिल रहा है सेल्स के अंदर। और लास्ट ईयर देखेंगे तो लास्ट ईयर थी एक हज़ार चार सौ चौवन लाख की, वो बढ़ के हुई है सात हज़ार एक सौ इकतीस, यानी कि पूरे पूरे छः हज़ार लैक्स की इनकम में इजाफा देखने को मिला आपको ईयर ईयर वाई। मोटा मोटा देखिए आपको एक दो एक एक दो हज़ार नहीं, पूरा पूरा छः हज़ार का डिफरेंस देखने को मिल रहा है आपको year year wise. Renewable energy का जो रिजल्ट है इसका देखिए कि लास्ट ईयर था एक चौदह सौ चौवन और बढ़ के हुई है इकहत्तर इकहत्तर इकतीस, तो सात हज़ार का renewable energy के अंदर इसका सात हज़ार का प्रॉफिट यानी कि सात हज़ार की इनकम हुई है टोटल इसको इस क्वार्टर में। तो बहुत तेज़ी से यानी कि छः हज़ार का पूरा पूरा डिफरेंस देखने को मिल रहा है हमारे को इनकम में इनकी।
अब इसके अंदर और क्या है, देखिए इनका एक्सपेंस देखेंगे तो टोटल इनका एक्सपेंस इस क्वार्टर में छः हज़ार छः हज़ार का हुआ है और लास्ट में था साढ़े चार हज़ार और लास्ट ईयर था बारह सौ पच्चीस। तो ईयर ईयर वाइज भी क्वार्टर क्वार्टर वाइज देखेंगे तो एक्सपेंस में ग्रोथ देखने को मिली। अब देखिए किसी भी कंपनी अपना रेवेन्यू जनरेट करेगी तो उसके लिए एक्सपेंस भी खर्च करेगी, कॉस्ट ऑफ मटेरियल कुछ चीज़ें तो करेगी जिससे उनका रेवेन्यू बढ़े, तो कुछ ना कुछ तो एक्सपेंस करेगी कंपनी जिससे रेवेन्यू बढ़ता है, तो कंपनी का रेवेन्यू बढ़ने की वजह से उसका ये चलता है। अब इसके अंदर इसका प्रॉफिट देखेंगे हम कितना प्रॉफिट आया इसको, तो ऑपरेशन प्रॉफिट इसको आया इस क्वार्टर में एक हज़ार एक सौ सात, एक हज़ार एक सौ सत्रह लाख लाख का प्रॉफिट आया है। तो लास्ट क्वार्टर था एक सात सौ एक, तो क्वार्टर क्वार्टर वाइज देखेंगे तो एक हज़ार रेवेन्यू का पूरा पूरा प्रॉफिट देखने को मिल रहा है। और लास्ट ईयर था दो सौ उनतीस, तो लास्ट ईयर से बढ़ के हुआ है एक हज़ार एक सौ, एक हज़ार एक सौ सत्रह। तो आप ईयर ईयर वाइज कंपैरिजन करेंगे तो पंद्रह पूरा पूरा आपको पूरा पूरा यानी कि आपको बारह सौ के आसपास प्रॉफिट देखने को मिल रहा है पूरा पूरा, यानी कि एक ग्यारह सौ के आसपास आपको प्रॉफिट देखने को मिल रहा है। तो ये देखिए कितना बड़ा प्रॉफिट देखने को मिल रहा है डिफरेंस आपको year year wise. Last year profit था दो सौ उनतीस, वो बढ़ के हुआ है एक हज़ार एक सौ सत्रह लाख का, और लास्ट क्वार्टर था सात सौ एक लाख, वो बढ़ के हुआ है ग्यारह सौ सत्रह लाख। तो ईयर ईयर वाइज भी देखेंगे, क्वार्टर क्वार्टर वाइज भी, तो प्रॉफिट में काफ़ी ज़्यादा डिफरेंस देखने को मिल रहा है हमारे को। अब इसके अंदर और क्या रहा, तो इसके अंदर टोटल आउटकम जो निकल के आ रहा है, टोटल प्रॉफिट जो निकल के आ रहा है हमारे को, तो टोटल प्रॉफिट जो निकल के आया हमारा वो इस क्वार्टर के अंदर, तो इस क्वार्टर में हमें टोटल नेट प्रॉफिट इसका निकल के आया है सात सौ सत्तर लाख का इस क्वार्टर में आया है, और लास्ट क्वार्टर में था पाँच सौ पंद्रह लाख का, तो लास्ट ईयर था दो सौ ग्यारह। तो लास्ट ईयर के अकॉर्डिंग भी पाँच सौ लाख का बेनिफिट अच्छा अच्छा खासा मिला है इसको, और लास्ट क्वार्टर के अकॉर्डिंग इसको दो सौ लाख का प्रॉफिट मिला है नेट प्रॉफिट के अंदर भी। अब ईपीएस की बात करें तो ईपीएस के अंदर देखिए अर्निंग पर शेयर के अंदर कितना डिफरेंस देखने को मिल रहा है हमारे को, तो ईपीएस के अंदर बहुत मोटा मोटा डिफरेंस देखने को मिल रहा है। तो लास्ट इस क्वार्टर में ईपीएस आया इनका आठ रुपये पंद्रह पैसे का, लास्ट क्वार्टर में था पाँच रुपये तिरानवे पैसे का, लास्ट ईयर था एक रुपये नब्बे पैसे का। तो सात टाइम्स सेवन टाइम्स तो ग्रोथ देखने को मिली ईयर ईयर वाई, और थ्री थ्री टाइम्स देखने को ग्रोथ मिल रही है क्वार्टर क्वार्टर वाई। तो लास्ट क्वार्टर था पाँच रुपये पाँच रुपये तिरपन तिरानवे, वो बढ़ के हुआ अट्ठारह रुपये पंद्रह पैसे, और लास्ट ईयर था एक रुपये नब्बे पैसे, वो बढ़ के हुआ आठ रुपये पंद्रह पैसे का। तो आप देखेंगे अल्टीमेट रिजल्ट बोलेंगे इसको, अल्टीमेट रिजल्ट, रिजल्ट बहुत अल्टीमेट देखने को मिला हमारे को। रिजल्ट के साथ हमारे को कंपनी ने डिविडेंड भी दिया है। तो ये सब चीज़ें समझने वाले, तो renewable energy का इतना इतना आउटकम निकल के आएगा समझा नहीं था कि इतनी तेज़ी देखने को मिलेगी, खासकर इसके सेल्स के अंदर। तो सेल्स तो बड़ी बेजुबा देखने को मिल रही है, और गुजरात बेस्ड कंपनी है, वो ओनली बीएसई पे रजिस्टर्ड है ये कंपनी। तो ये तो इसका रिजल्ट निकल के आ गया। अब चलते हैं इसका मार्केट कैप समझते हैं अभी क्या हो गया इसका मार्केट कैप। तो इसका मार्केट कैप अब हो गया है तीन तीन सौ अट्ठावन करोड़ रुपए का मार्केट कैप हो गया। स्टॉक पी है तेईस पॉइंट सात का है। स्टॉक आर ओ सी इसका सोलह पॉइंट टू परसेंट का है। बुक वैल्यू इसकी इकसठ रुपये आठ पैसे की है और रिटर्न ऑफ इक्विटी इसका हो गया नौ रुपये सतासी पैसे का, नौ nine point six eighty seven percent का हो गया है। और डिविडेंड कंपनी ने दिया अभी तक जीरो पॉइंट सोलह परसेंट और फेस वैल्यू इसकी दस रुपये की है। अब इसके अंदर क्या है, कंपनी क्वार्टर क्वार्टर में अच्छे रिजल्ट दे रही है। कंपनी ने अपना कर्जा देने के दिन है वो कम करे हैं, यानी उनमें इंप्रूवमेंट किया है, छियालीस से घट के वो हो गया इक्कीस हो गए। तो ये भी काफ़ी अच्छा इंडिकेशन है। रिजल्ट जो आया वो अल्टीमेट देखने को मिल रहा है हमारे को। रिजल्ट में तो कोई दोहराया नहीं है, रिजल्ट बहुत धमाकेदार देखने को मिला है इसका। अब इसके शेयर होल्डिंग पैटर्न देखते हैं। शेयर होल्डिंग पैटर्न के अंदर क्या बेनिफिट देखने को मिल रहा है कि इसमें प्रमोटर ने अपनी होल्डिंग इंक्रीज करी है। देखिए सितंबर क्वार्टर के अंदर प्रमोटर की होल्डिंग थी छियासठ पॉइंट तिरालीस, वो बढ़ के हुए छियासठ पॉइंट साठ। तो ये अच्छा खासा इंडिकेशन देखने को मिल रहा है कि प्रमोटर को अपनी कंपनी में ट्रस्ट है, इसलिए उन्होंने अपनी होल्डिंग भी इंक्रीज करी है। और पब्लिक की होल्डिंग अब हो गई है तैंतीस पॉइंट चालीस। तो बहुत अच्छा इंडिकेशन है कि प्रमोटर ने अपनी होल्डिंग बढ़ाई है, तो बहुत अच्छा इंडिकेशन है। तो अब इसमें कल के दिन कैसा रहने वाला है इसका ट्रेडिंग सेशन वो समझते हैं, पहले आज का कैसा रहा वो देखते हैं। तो आज ये साढ़े चार परसेंट, चार परसेंट, पाँच परसेंट का सर्किट बना के बंद हुआ आज के दिन पे। ये देखिए आज ये ओपन होता तीन सौ छः रुपये पे, क्योंकि आज ओपन होता, ओपन के बाद से फिर ये गिरता, क्योंकि रिजल्ट इसका ढाई बजे के बाद ही आउटकम है, तीन बजे। ये देखिए लास्ट में ही हुआ है। ये देखिए मार्केट में तेजी कब देखने को मिली है आपको, लास्ट के जो ट्रेडिंग सेशन था आधा घंटा उसमें तेजी देखने को मिली है हमारे को। तो देखिए ये हाई गया तीन सौ इक्कीस का, लो मारा तीन सौ का, यानी उससे पहले ट्रेडिंग लो ही मारा इसने मॉर्निंग से लेके आपको, यानी तीन बजे तक इसने अपनी अपनी पूरी पूरी गिरावट दिखाई है। तीन बजे के बाद से इसमें तेजी देखने को मिली, क्योंकि आउटकम ढाई बजे के बाद तीन बजे के बाद पूरा फ्लैश हो गया था, उसके बाद से आउटकम निकल के आया। तो इसका मा-, इसने अपना 52 हाई ब्रेक कर दिया आज के दिन में, 52 लो है इसका इक्यावन रुपये पाँच पैसे का। पाँच दिन के अंदर अभी तक इसने हमारे को छः परसेंट रिटर्न दिया। वन मंथ के अंदर अभी तक इसने अट्ठासी परसेंट रिटर्न दिया पॉजिटिव में। सिक्स मंथ के अंदर अभी तक दो सौ तिरानवे परसेंट रिटर्न दिया पॉजिटिव में। ईयर टू डेट के अंदर तैंतीस परसेंट रिटर्न दिया पॉजिटिव में। अब इसके अंदर और कैसे रहने वाले, देखिए मैंने इसका ना मंथली चार्ट ओपन कर रखा है। तो मंथली चार्ट पे जब ये लिस्टिंग हुआ, लिस्टिंग के बाद से ये इसने 52 फरवरी के मंथ में यानी 2017 में गया था, 52 हाई उसका जब बना था, उसके बाद से ये हाई जिनने अभी तक मारा लाइफ टाइम हाई 415 का मारा है। तो मुझे जो लगता है जिस तरह से इसका रिजल्ट आया, 400 के लेवल आपको 10 से 15 दिन में जल्दी से दिखा देगा आपको। ये एक हफ्ते के अंदर आपको 400 के लेवल दिखाएगा। अगर आपके पास है अभी भी शेयर तो अपने पास होल्ड रखिए शेयर के अंदर। देखिए इसका मंथली चार्ट देखें तो मंथली चार्ट पे इंडिकेशन दिख रहा है तेजी के। आप डेली चार्ट देखें तो डेली चार्ट पे भी अलग ही इंडिकेशन दिख रहे हैं हमारे को तेजी के। तो मेरा जो इसमें टारगेट रहने वाला है, देखिए अलग ही मूवमेंट में चल रहा है शेयर, अब गिरावट का कोई इंडिकेशन नहीं दिख रहा है। यहाँ से जिस तरह से इसका रिजल्ट आया, रिजल्ट का इंपैक्ट दिख रहा है, मुझे 10 दिन के अंदर 400 के लेवल आपको ईजिली दिखा देगा। 420 से पहले इसमें कोई भी आप एग्जिट मत करना, फ्रेश बाइंग करना चाहते हो कर लीजिए अगर आपको मिलता है मौका, नहीं तो मुझे लगता है कल ये अपर सर्किट मारेगा। तो मुझे जब लगता है कि इसमें आपको अगर है इसमें पैसा होल्ड रखिए और 420 के बाद इसमें एग्जिट करिए। और लॉन्ग टर्म के पर्पज़ से भी कंपनी बहुत अच्छा है, क्योंकि जिस तरह से रिजल्ट दिया है ये 500 तक का दमखम रखता है अब यहाँ से शेयर। तो आप लोग इसमें हैं तो प्लीज़ होल्ड रखिए, बेचने की बिल्कुल मत करिए। अब ये 420 तक के लेवल आपको इजी दिखा रहा है 10 दिन के अंदर, तो न्यू बाइंग भी आप कर सकते हैं अगर आपको ये साढ़े तीन सौ के नीचे नीचे मिलता है तो। अदरवाइज साढ़े तीन सौ के ऊपर ये नई टेरिटरी में चला जाएगा शेयर, तो उसमें कभी भी प्रॉफिट बुकिंग हो सकती है, तो आपको अपना कैपिटल लॉस नहीं करना है। मैं आशा करता हूँ कि ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर फॉरवर्ड करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you so much for watching this video.